बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Welcome to learn with Taqdees. I hope कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे। आ, हम भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हैं। आ, कुछ दिन पहले हम लोगों ने आ, कुछ पौधे जो थे वो लगाए थे। आ, बच्चों को बहुत शौक़ हो रहा था कि प्लांट्स लगाते हैं, फूलों के जो पौधे होते हैं वो, तो वो मैं लेके आई थी, तो वो हमने प्लांट लगाए हैं कुछ, उसकी वीडियो शूट की थी, वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। यहाँ पे मेरी बेटी को सबसे ज़्यादा शौक़ है कि हम गमलों में जो है पौधे लगा के रखें, और कुछ हमने थोड़े से गार्डन हमारा काफ़ी बड़ा है तो उसमें भी थोड़े से प्लांट्स लगाए हैं, लेकिन यह है कि जो गमलों में लगाए थे उसकी वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। यहाँ पे मेरे साथ बैठी हुई है मेरी बेटी भी, और उसने भी हेल्प की थी मेरी, क्योंकि करने पड़ते हैं सुराख इसमें, प्लास्टिक के थे ये गमले, तो कुछ मैंने हाथ की मदद से उनको सुराख किए थे, और बाद में मेरे हस्बैंड ने थोड़ा सा लोहे को गर्म करके तो वो स्टिक इन किया था। यहाँ पे देख सकते हैं आप, तो इजीली हो गए थे, हमें ठोकने नहीं पड़े थे ऊपर से। तो आ, मिट्टी जो है वो डाल रही है मेरी बेटी, और फिर हम जो है पौधे लगाएंगे। तकरीबन तीन से चार गमले थे उसमें लगाए थे, और अभी थोड़े थोड़े करके हम मज़ीद जो है वो भी लगा रहे हैं। एक अच्छी और ख़ूबसूरत सी वाइब आती है जब खिले हुए फूल आप देखते हैं तो ख़ुशी का एहसास होता है जब आप पौधे अपने हाथ से लगाते हैं और रोज़ाना पानी देते हैं। बच्चे ही वही देखभाल कर रहे हैं, थोड़े से मसरूफ़ हो गए हैं वो भी। स्कूल से वापस आते हैं तो आके देखते हैं कि पौधे ठीक हैं। कभी होता है कि जब बहुत पिछले दिनों गर्मी थी तो वापस आते थे तो थोड़े मुरझाए हुए लगते थे कि ढल ढले ढले से हैं, तो पानी देते थे तो वापस जब होते थे फ्रेश हो जाते थे पौधे तो खुश होते थे देख के कि अभी हैप्पी हैं प्लांट्स। तो थोड़ी सी ये एक्टिविटी की थी हम लोगों ने शाम के टाइम पे, तो इसकी जो थी वीडियो एक तो यादगार के तौर पे, और बच्चे भी खुश हो गए थे। तो उस दिन शाम को भिंडी बनाई थी मैंने, तो उसकी वीडियो जो है आगे चल के आप देखेंगे, भिंडी मसाले वाली, उसकी वीडियो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। अब हमें बैठने की जो है नीचे फ्लोर पे <laughs> आदत नहीं है तो बैठा नहीं जाता है, तो कोई भी जो कुशन वगैरह है उसको रखे बगैर जो है नहीं बैठा जाता, तो एक छोटा सा स्टूल रख के तो यहाँ पे प्लांट लगाए जा रहे हैं।
I hope आपको वीडियो पसंद आएगी। आ, मुझे ज़रूर कमेंट में बताइएगा कि आपको कैसी लगी है। एक्चुअली मेरा फ़र्स्ट टाइम है, मैंने कभी भी पौधे बहुत पहले आ, मैंने आ, कुछ गमलों में मैं लगाती थी, लेकिन अब काफ़ी अरसे से जब से बच्चे छोटे थे तो नहीं आ, मैंने कोई प्लांट्स वगैरह घर के अंदर भी एक दो रखे हुए हैं, तो उनकी देखभाल ही काफ़ी हो जाती है। तो अब ये बच्चों ने ज़िद करके लगवाए हैं तो वही देखभाल कर रहे हैं, और फिर उनकी मैंने ज़िम्मेदारी लगाई है कि इनको रोज़ाना पानी देना और इनकी अंदर अगर घास निकल आए तो उसको निकालना ये आपका काम है। तो ज़िम्मेदारी उठा रखी है बच्चों ने, अल्हम्दुलिल्लाह खुश होते हैं काम करके। तो बारी बारी दोनों जो हैं वो पानी लगाते हैं और देखभाल करते हैं इनकी। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। आगे चल के हम जो है भिंडी भी बनाते हैं। भिंडी में जो है ऑयल में फ्राई करती हूँ। ये कुछ दिन पहले के थे, ये भी हमने आ, मेरी बेटी ने ख़ुद लगाए थे, ये उसने अपने हाथों से। अभी जो ये जो छोटा वाला नज़र आ रहा है इसमें वाइट जो हैं फूल निकले हुए हैं, तो ये पहले कुछ दिनों की थी, हमने आ, उसने लगाए थे तो उसको पानी दे रही है। तो बाकी के भी जो साथ में रखे हुए हैं वो आपको यहाँ पे नज़र आएंगे। ये वाला अब काफ़ी और पीस में खिले हुए हैं पर्पल कलर के, बहुत ही प्यारा लगता है ये वाला भी। और अभी ये जो बाकी के हैं, ये जो है जिसको पानी दे रही है, ये पुदीना और धनिया, ये मैंने अपने किचन के लिए लगा के यहाँ पे रखा हुआ है। बहुत अच्छी फ्रेश खुशबू आती है धनिए की और पुदीने की चटनी की। जब आप बनाते हैं ना तो घर के बने हुए धनिए की चटनी बहुत मज़े की लगती है और पुदीने की। बहुत प्यारे इनकी पर्पल और सफ़ेद। अभी ये गमला भरा हुआ है माशाल्लाह से, अल्लाह नज़र ना लगे इसको, बहुत प्यारे लगते हैं। और भिंडी आगे वीडियो है उसकी। तेल मैंने थोड़ा सा ले लिया, तकरीबन आधे कप से भी थोड़ा सा कम था। इसमें मैंने भिंडी को डाल दिया है और बस फुल हीट पे तेल जो है आपका गरम मैं रखती हूँ हमेशा, गरम करके उसमें डालती हूँ भिंडी, ताकि वो जो उसकी जो लेस होती है वो ख़त्म करने के लिए फ्राई करना मकसद होता है। तो बस मैं इसको ज़्यादा डार्क नहीं करूँगी। जब अभी आप देख सकते हैं कि इसमें से कोई लेस वगैरह नज़र नहीं आ रही है, आप इसको उठाएंगे तो आपको पता चलेगा। लेकिन डालती हूँ जब मैं तो इसको तकरीबन एक से दो मिनट के लिए बिल्कुल मैं हिलाती नहीं हूँ, ताकि जो लेस है वो ख़त्म होनी शुरू हो जाए। फिर जाके एक साइड जो है चेंज करती हूँ मैं, एक ही बार इसको हिलाती हूँ और फुल हीट पे इसको पकाते हैं। तकरीबन दो से तीन मिनट के अंदर अंदर ये जो है वो पक जाती हैं। तो प्याज डाला है मैंने, ये वही तेल है, मैंने साफ़ कर लिया था उस तेल को।
तो उसमें मैंने प्याज जो है वो डाले। दो तीन थे मीडियम साइज़ के प्याज, वो मैंने इस तरह से मुझे इनको बिल्कुल गलाना नहीं है। और उसी में मैंने लहसुन डाला था और अदरक जो थी वो मैंने श्रेड करके उसमें डाली थी। एक टमाटर है दो छोटी वाली मिर्चें थी और दो ही बड़ी वाली मिर्चें थी, वो मैं इसमें शामिल करूँगी। और गलाने का कोई मकसद नहीं है मेरा, इनको मैंने बिल्कुल खड़ा खड़ा रखना है प्याज को भी। और टमाटर जो है वो तो गल जाएंगे जितनी देर में हम सारा ये प्रोसेस करेंगे। लेकिन यह है कि प्याज़ों को गलाना मकसद नहीं है मेरा। तो इसमें मैंने थोड़ी सी नमक शामिल की है, आप आप अपने टेस्ट के हिसाब से शामिल कर सकते हैं। मैंने तकरीबन इसमें डाली थी डेढ़ टीस्पून के बराबर, बहुत ज़्यादा नहीं थी, भिंडियाँ भी थोड़ी सी थी, तो उसी हिसाब से जो है आप अपनी क्वांटिटी को एडजस्ट कर सकते हैं। इसमें मैंने ये जो है चिली पाउडर डाला है, जिसको हम बसार बोलते हैं। इसमें सारे स्पाइसेस मिक्स होते हैं। हल्दी पाउडर जो है वो होता है, मिर्चें होती हैं, थोड़ा थोड़ा जो गरम मसाला है वो होता है इसके अंदर, जिसमें लौंग, इलायची, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, ये सारी चीज़ें इसमें शामिल होती हैं। तो वो डाल के इसमें तो थोड़ा सा पानी साथ में डाल के मैंने इसको भून लिया था। जब जो मिर्चें हैं वो थोड़ी सी पक जाएंगी तो इसमें हम भिंडी शामिल करेंगे, थोड़ा सा उसको मिक्स करेंगे और फिर बिल्कुल लो हीट पे उसको थोड़ी देर के लिए हम पका लेंगे। तो आपकी मज़ेदार सी भिंडी जो है मसाले वाली ये तैयार हो जाएगी। ये इसमें मैं शामिल कर रही हूँ धनिया पाउडर, ज़ीरा पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला डालूँगी मैं इसके अंदर। ये गरम मसाला है, आधी टीस्पून है ये शामिल किया है। और थोड़ा सा ये धनिया पाउडर, क्योंकि थोड़ा सा ज़्यादा जो है मज़े का लगता है धनिया पाउडर, तो एक टीस्पून पहले डाली थी और थोड़ा सा फिर मैंने बाद में थोड़ा सा और शामिल किया था इसमें। थोड़ा सा पानी डाल के तो इसको भी भून लेंगे और जब ये मसाले भी अच्छे से भुन जाएंगे तो जो है हम अपनी भिंडी जो है इसमें शामिल करेंगे। बहुत मज़े की बनती हैं। गर्मियों में तो चिकन की कोई भी डिशेस मुझे ख़ुद भी इतनी पसंद नहीं है, घर में भी कोई भी इतना शौक़ से नहीं खाता है, क्योंकि गर्मियों में बहुत हल्की हल्की जो ग़िज़ाएँ होती हैं वो खाने का दिल करता है। तो एक तो ये भिंडी पकाने में इतनी आसान है कि तकरीबन 20 से 25 मिनट में आप मसाला तैयार करें, साथ में थोड़ा सा उसको फ्राई करें भिंडी को दूसरी साइड पे, तो तकरीबन 20 से 25 मिनट में आपकी जो है खाना जो है आपका तैयार हो जाता है। तो रोटियां साथ में आप डाल लें, मज़े से इसको खाएं, बहुत मज़े की बनती हैं। जो पसंद करते हैं भिंडी को उनको तो बहुत पसंद आती है, और अगर कोई नहीं पसंद करता है तो भी मैं उसको यही कहूँगी कि आप इस तरह से भिंडी को बना के ज़रूर ट्राई करें, आपको ज़रूर पसंद आएगी इंशाल्लाह। तो यहाँ पे ये तैयार है, इसकी फ़ाइनल लुक आप देखेंगे। मैं अब इसके ऊपर जो है थोड़ा सा धनिया डालूँगी और इसी पैन में मैंने सर्व किया था क्योंकि गर्मी है तो आप कोशिश करते हैं कि बाकी ये काम जो है वो भी कम ही हों। तो कढ़ाई में ही मैंने इसको सर्व किया था, तो इसी तरह से मैं आपको भी यहाँ पे दिखाऊंगी। इसके ऊपर जो है मैं थोड़ा सा डालूँगी हरा धनिया और इसको सर्व कर देंगे। I hope आपको वीडियो पसंद आएगी प्लांट्स की भी और bhindi Masala जो बनाया है मैंने इसकी भी वीडियो आपको पसंद आएगी। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और लाइक कर दीजिएगा, हौसला अफजाई होती है हमारी। आ, मेरी बेटी ने कह के ये वीडियो बनवाई थी कि जो प्लांट्स की थी कि हम इसकी वीडियो भी जो है शेयर करेंगे। तो I hope आपको पसंद आएगी। लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। टेक केयर। अल्लाह हाफिज़।